दोस्तों, आज हम जानते हैं दुनिया को जंगल के बारे में। एक समय ऐसा था जबकि संपूर्ण धरती ही जंगल और समुद्र से ढकी हुई थी। मानव की आबादी बढ़ने के साथ ही पेड़ काटने लगे और जंगल का क्षेत्र भी सीमित होने लगा। लेकिन खुशी की बात है कि आज भी धरती के 50 प्रतिशत से अधिक हिस्से पर जंगल और जंगली पशुओं का राज कायम है और यदि आप एडवेंचर को पसंद करते हैं और जोखिम उठाने का शौक रखते हैं तो चलिए हम आपको ले चलते हैं दुनिया के टेन सबसे खतरनाक जंगलों में। नंबर वन टैग फॉरेस्ट ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है, जो एशिया, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका तक एक करोड़ बीस लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यानी भारत और चीन दोनों का जितना क्षेत्रफल है, उससे कहीं ज्यादा क्षेत्रफल इस जंगल का है। स्वर्ग की तरह नजर आने वाला यह जंगल अंटार्कटिक महासागर में भी मौजूद है। इसका ज्यादातर हिस्सा उत्तरी ध्रुव से लगा होने के कारण यह बेहद ही ठंडा है। इसके कई हिस्सों में तो बस बर्फबारी होती रहती है, इसीलिए यहाँ पशु और पक्षियों की कम ही प्रजातियां पाई जाती हैं और यहाँ चार या पांच प्रकार के पेड़ ही पाए जाते हैं। इस जंगल में रशिया के साइबेरिया का अधिकांश हिस्सा भी शामिल है। नंबर टू amazon फॉरेस्ट लगभग सत्तर लाख वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल को जंगलों का राजा और जानवरों का स्वर्ग कहा जाता है। ये दुनिया का सबसे बड़ा rain forest Peru, Brazil, Colombia, Bolivia, Ecuador, Suriname, Guyana, Venezuela आदि देशों में फैला यह जंगल करोड़ों पक्षियों और खूंखार जानवरों का घर है। Amazon के जंगलों में Amazon नदी भी मौजूद है। कहते हैं कि यहीं पर दुनिया का सबसे बड़ा एनाकोंडा भी रहता है। इस जंगल में बगैर सुरक्षा के घूमना मौत को दावत देने जैसा है। है यदि आप सच में ही एडवेंचर के शौकीन हैं तो इस जंगल की सैर जरूर करें। Number three Congo forest ये तो आप जानते ही हैं कि अफ्रीका तो जंगलों का ही महाद्वीप है, लेकिन उसमें की कांगो तो बहुत ही भयानक है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि बीस लाख तेईस हजार और चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में दस हजार से भी अधिक प्रकार की प्रजातियां के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। कांगो जंगल आकार में जितना विशाल है उतना ही डरावना भी है, क्योंकि यहाँ पर एक हजार से भी ज्यादा प्रकार के पक्षी और 500 से भी ज्यादा प्रकार के स्तनधारी जानवर पाए जाते हैं। खास बात यह है कि कांगो जंगल से होकर बहने वाली नदी में 500 से भी ज्यादा प्रकार की मछलियां पाई जाती है, जिसमें पुराना नाम की मछली या किसी भी इंसान को मिनटों में खत्म कर सकती है।
Number four eighty one forest. South America में लगभग दो लाख उनतालीस हजार वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल को रेनफॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर पूरे वर्ष लगातार बारिश होती रहती है। बारिश के कारण यह जंगल जहाँ लाखों कीड़े मकोड़े का घर बन गया है, वहीं यहाँ के जंगल घने हो चले हैं। लगातार बारिश के कारण पक्षियों पर इकाई उगाई है। इस जंगल में 122 से भी अधिक दुर्लभ प्रजाति के पौधे पाए जाते हैं। यहाँ कई ऐसे जानवर भी पाए जाते हैं जिनकी प्रजाति विलुप्त होने वाली है। नंबर फाइव फॉरेस्ट। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह जंगल साठ हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी श्रीलंका से भी ज्यादा बड़ा क्षेत्र इसने घेर रखा है। नॉर्थ अमेरिका के अलास्का में पहले इस जंगल में असंख्य पशु, पक्षी और खतरनाक जानवर रहते हैं। सबसे खास बात तो यह है कि यहाँ पर आदिवासियों के लगभग 32 समूह के 75,500 से भी ज्यादा लोग निवास करते हैं, जिनसे बचकर रहना जरूरी है। खतरों और रोमांच से भरे इस जंगल को देखने के लिए हर वर्ष एक करोड़ से भी ज्यादा पर्यटक आते हैं। Number six Sundarban forest. Bharat और बांग्लादेश के बीच फैला यह जंगल सुंदरता के साथ ही बेहद खौफनाक है, क्योंकि यह दुनिया का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, जहां सफेद टाइगर भी देखने को मिल जाएंगे। आप पर कब और कहां टाइगर या कोबरा हमला कर दे कह नहीं सकते हैं। दस हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैले इस जंगल में टाइगर ही नहीं, कई खूंखार जंगली जानवर और कोबरा सांप पाए जाते हैं। खतरे के साथ ही गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा होने के कारण इसकी खूबसूरती काफी बढ़ जाती है। यही कारण है कि पूरे विश्व में यह जंगल एडवेंचर पर्यटकों के लिए एक आदर्श स्थान है। इस जंगल को भी यूनेस्को ने विश्व विरासत घोषित कर रखा है। Number seven tropical forest. वैसे तो चीन में बहुत सारे जंगल है, परंतु ट्रॉपिकल की बात ही कुछ अलग है। लगभग 24 टू वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में 3500 से भी ज्यादा प्रकार के पेड़, पौधे और जानवर पाए जाते हैं। इसी कारण से बॉटनिकल वैज्ञानिकों के लिए यह जंगल महत्वपूर्ण माना जाता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि दक्षिण एशिया के जैव संतुलन में ट्रॉपिकल रेनफॉरेस्ट का 50% से भी ज्यादा योगदान है। यहाँ घूमना जितना रोमांच भरा है, उतना ही खतरनाक भी है। नंबर एट डाइट्रिको रेस्ट। ऑस्ट्रेलिया में स्थित यह जंगल जितना खूबसूरत नजर आता है, उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि ये जंगल दुनिया के सबसे खतरनाक पौधों और वृक्षों का घर है। ये दस हजार से भी अधिक जीव जंतुओं की प्रजातियां के जानवरों का घर है।
1200 वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में तितलियां, चमगादड़ और हजारों कीड़े रहते हैं। इसे दुनिया का सबसे पुराना जंगल भी माना जाता है। दुनिया भर से लोग इस जंगल को देखने के लिए आते हैं क्योंकि यहाँ पर डर और रोमांच का एक अनोखा मिश्रण है। Number nine Kinabalu forest Malaysia द्वीप राष्ट्र में फैले इस जंगल को यूनेस्को ने विरासत स्थलों की सूची में रखा है। लगभग 754 वर्ग किलोमीटर में फैले इस भयानक जंगल में 5000 से भी ज्यादा प्रजाति के पेड़ पौधे स्थित है। ऊंचे ऊंचे पर्वतों से घिरे इस जंगल में कई तरह के खूंखार और आदमखोर जानवर रहते हैं। डिज्नीलैंड पार्क की तरह खूबसूरत लेकिन भयानक नजर आने वाला ये जंगल पर्यटकों से भरा रहता है। दिन के दौरान ये जंगल जितना खूबसूरत लगता है, रात में उतना ही डरावना नजर आता है। आप यहाँ जाकर रोमांचित हो जाएंगे, लेकिन यदि गाइडलाइन को नहीं माना जो जानवरों का शिकार बन सकते हैं। Number ten cloud forest South America में स्थित इस जंगल का पूरा नाम है इंडो नाम भी लो क्लाउड फॉरेस्ट। लगभग 192 वर्ग किलोमीटर में फैला यह संपूर्ण जंगल बादलों से घिरा रहता है और वर्ष भर यहाँ बारिश होती रहती है, जिसके कारण यह जंगल जलीय कीड़ों से भरा है, जो कि बेहद ही खतरनाक है। Amazon के जंगलों से यह जंगल कुछ ही दूरी पर है और यहाँ 1600 से ज्यादा पक्षी, मेंढक और और दूसरी जाति के जानवर रहते हैं। बादलों के कारण यह स्वर्ग में होने का एहसास देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।